नमस्कार दोस्तों, मैं budhvilas raikwar. दोस्तों ये 10 एचपी का जो पंप है उसको कैसे सेट करना है, उसका कट किस तरफ रखना है, सब कुछ जो है पूरी डिटेल में मैं आपको समझाऊंगा। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें आप धागा लगा दीजिए, और इसमें धागा लगाने से क्या होता है ना, मोबाइल में डीजल में मोबाइल में डीजल मिक्स नहीं होता। तो ये जो आप कट देख रहे हैं, तो ये और ये वाला कट ये ऐसे रहेगा, आपको ऐसे आराम से सेट कर देना है। तो मैं सेट कर लेता हूँ थोड़ा सा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं ये जो कट है वो आ चुका है। अभी नट लगाऊंगा तो ये जो कट हल्का सा टेपर है वो सीधा हो जाएगा। तो इसके बाद थोड़ा सा इसका जो नट है हम आराम से थोड़ा सा लगा देते हैं, जिससे मतलब फंसा देंगे ना, जिससे थोड़ा सा पंप जो है घूमे ना। तो इस चीज़ का मतलब जैसे हम आगे काम करेंगे तो अगर इसको लगाएंगे नहीं तो पंप जो है घूम जाएगा। और इसको फुल टाइट नहीं करना अभी, क्योंकि डिलीवरी वाल और सब कुछ वगैरह लगाना है, तो अब इसको फुल टाइट नहीं करना। जैसे अभी ऊपर से टाइट करेंगे ना तो फिर ये जो है ना नीचे जाएगा भी, और टाइट कर देंगे तो फिर दिक्कत होगी। इसके बाद दोस्तों आएगी ये डिलीवरी वाल, और डिलीवरी वाल के बाद आएगी ये स्प्रिंग। डिलीवरी वाल भी मैंने नई डाली है, पुरानी वाली ये रही। मैंने पंप डिलीवरी वाल सब कुछ नया ही सेट लाया हूँ। ये रहा नोजल। तो इसके बाद इसका जो नट है लगा देंगे हम अच्छे से, और इसके बाद फिर इनकी टाइमिंग दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं ये जो कट आप देख रहे हैं यहाँ पे, ये ये कट है और इसका कट है ये, और ये ऐसे मतलब आपको इस तरह सेट करना है कि जो ये कट है ये पूरा एक ऐसे इस प्रकार इस प्रकार रहेगा दोस्तों। तो इसको मैं सेट करता हूँ। दोस्तों मैंने इसको अच्छे तरीके से सेट कर लिया, शायद नहीं दिखा पा रहा मैं, पर फिर भी उसी तरह जैसे मैंने आपको बताया है वो कट जो है ना एक ही तरफ रखना है। इसके बाद इसका जो ये ये आएगी इसको डाल देना है आपको। इसके बाद स्प्रिंग डाल देनी है, और स्प्रिंग डालने के बाद जो इसकी रॉड है इसको भी मैं आपको बताता हूँ। इसको मेन ख़ास तौर से इसको आपको कैसे सेट करना है। देखिए तो सबसे पहले तो देखिए ये रॉड जो है ये आधी इधर गई गई और आधी इधर, तो आपको दोनों को बीचों बीच कर लेना है। और ये जो कट देख रहे हैं, हालांकि थोड़ा सा लग गया है कुछ, ये जो कट आप देख रहे हैं ये कट रहेगा इस तरफ, ये इस तरफ रहेगा। तो ऐसे करके मैं डालना है ये, और इसको लगा देना है, और थोड़ा सा दबा के और हल्का इस रॉड को हल्का आगे पीछे करके, तो जब वो गलारी में फंस जाएगी तो आ जाएगा। देखते हैं कुछ शायद अभी सेंटर में आया नहीं वो।
ये दोनों को बीचों बीच, और ये जो कट है ये ऐसे करके, मतलब ये जो ये कट है ना ये फंसेगा गलारी में जाके, तो थोड़ा सा ज़्यादा है ये, ये, ये नहीं अभी गया। चलिए मैं थोड़ा सा एक देखता हूँ कि आखिर फंस का मतलब क्या है ना कि अभी ये फंस नहीं रहा उस चत, उस ये है ऐसे हो गया और ये रहा, ये जो है ना ये कटिंग में फंसेगी ये। हम्म, ये चला गया ये। अब इसके बाद इसको लगा देना है ये और ये, मतलब इसको फंसाना पड़ेगा कुछ ऐसे करके, नहीं तो फिर ये लॉक लगाने में दिक्कत होगी। दोस्तों ये जो है हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब इसको दबा के थोड़ा सा निकाल लेंगे तार को, हल्का सा थोड़ा सा लगा है, फ़ोन हाथ में है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ।